ब्रेकिंग न्यूज़, जी हाँ, आपको बतला दें कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को करारा जवाब दिया भारत ने। भारत ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में कश्मीर पर झूठ फैलाने को लेकर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान को करारा जवाब दिया है। इमरान के भाषण पर राइट टू रिप्लाई का इस्तेमाल करते हुए भारत ने कहा कि पाकिस्तान प्रधानमंत्री हमारे आंतरिक मामलों को लेकर वैश्विक मंच का दुरुपयोग कर रहे हैं। भारत ने फटकार लगाते हुए कहा कि पाकिस्तान आग फैलाने लगाने वाला देश है, जबकि खुद को आग बुझाने वालों के रूप में पेश करने का दिखावा करता है। UNGA में भारत की प्रथम सचिव स्नेहा दुबे ने कहा कि यह पहली बार नहीं है जब पाकिस्तान के नेता ने मेरे देश के खिलाफ झूठे और दुर्भाग्यपूर्ण प्रचार के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रदान किए गए मंच का दुरुपयोग किया है और अपने देश की दयनीय स्थिति से दुनिया का ध्यान हटाने के लिए व्यर्थ प्रयास कर रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में आतंकवादी खुले आम घूमते हैं, जबकि आम लोगों, विशेष रूप से अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों पर बर्बरता की जाती है। उन्होंने कहा कि सदस्य देश इस बात से अवगत है कि पाकिस्तान का आतंकवादियों को पनाह देने, सहायता करने और सक्रिय रूप से समर्थन देने की नीति का इतिहास रहा है। यह एक ऐसा देश है जिसे विश्व स्तर पर राज्य की नीति के रूप में आतंकवादियों का समर्थन, प्रशिक्षण, वित्त पोषण और हथियार देने के रूप में मान्यता दी गई है। इसके साथ ही पाकिस्तान संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा प्रतिबंधित आतंकवादियों की सबसे बड़ी संख्या की मेजबानी करने का अपमानजनक रिकॉर्ड भी रखता है। आपको बतला दें कि इमरान खान ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में अपने संबोधन के दौरान एक बार फिर कश्मीर का राग अलापा है। यह कहते हुए कि पाकिस्तान भारत के साथ शांति चाहता है, खान ने कहा कि दक्षिण एशिया में स्थायी शांति जम्मू कश्मीर विवाद के समाधान पर निर्भर है। इसके जवाब में भारत ने कहा कि केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख भारत का अभिन्न और अविभाज्य हिस्सा थे और हैं और रहेंगे। इसमें वे क्षेत्र शामिल हैं जो पाकिस्तान के अवैध कब्जे में हैं। हम पाकिस्तान से अपने अवैध कब्जे वाले सभी क्षेत्रों को तुरंत खाली करने का आह्वान करते हैं। आपको बतला दें कि भारत की सचिव स्नेहा दुबे ने नाइन इलेवन आतंकी हमलों की बीसवीं बरसी के बारे में भी बात करते हुए कहा कि हमने कुछ दिन पहले नाइन इलेवन आतंकी हमलों की बीसवीं बरसी का जान गंवाने वाले लोगों को याद किया। दुनिया नहीं भूली है कि उस कायराना हमले के पीछे का मास्टरमाइंड ओसामा बिन लादेन को पाकिस्तान ने शरण दी थी। आज भी पाकिस्तान नेतृत्व ओसामा को शहीद के रूप में महिमामंडित करता है।
दुबे ने कहा कि अफसोस की बात है कि आज भी हमने पाकिस्तान के नेता को आतंक के कृत्यों को सही ठहराने की कोशिश करते हुए सुना। आधुनिक दुनिया में आतंकवाद की इस तरह की सोच अस्वीकार है। खुद को आतंकवाद का शिकार बताते कि पाकिस्तान बयानबाजी पर उन्होंने कहा, ये वो देश है जो खुद को अग्निशामक का वेश बनाकर आगजनी नहीं करता है। पाकिस्तान अपने घर में आतंकवादियों को इस उम्मीद में पालता है कि वे केवल पड़ोसियों को नुकसान पहुंचाएगा। हमारे क्षेत्र और वास्तव में पूरी दुनिया को उनकी नीतियों के कारण नुकसान उठाना पड़ा है। दूसरी ओर वे अपने देश में सांप्रदायिक हिंसा और आतंकवादी कृत्यों के रूप में छिपाने की कोशिश कर रहे हैं।